दोस्तों, आप सब का एक नई वीडियो में हार्दिक स्वागत है। विशेष और विशेषण से यह पार्ट टू है। पार्ट वन में हमने हंड्रेड कवर किए थे और इस वीडियो में भी हम हंड्रेड प्रश्न यानी कि हंड्रेड विशेष और विशेषण शब्द हम कवर करेंगे। ये पार्ट टू है। अगर पार्ट वन नहीं देखा है तो उसको देख लीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला दिया गया है यहाँ पर विशेष उत्पत्ति, ठीक है, उत्पत्ति का होगा विशेषण उत्पन्न, ठीक है। उक्ति का होगा उक्त। देखिए ये समीक्षा अधिकारी या कोई भी एग्जाम हो उन सभी में आते ही आते हैं और आप लोगों को बता दें ये समीक्षा अधिकारी के लिए अति महत्वपूर्ण शब्द साबित होंगे। अगला प्रश्न दिया गया है उपार्जन। उपार्जन का होता है विशेषण उपार्जित, ठीक है। उपार्जन का विशेषण क्या होगा? उपार्जित। उपहार का विशेषण उपहरित, ठीक है, ध्यान से देखिएगा यहाँ पर अच्छे से पढ़िएगा। उपहार का उपहरित होगा, ठीक है। उत्पात का विशेषण उत्पाती होगा, ठीक है, उत्पात का उत्पाती, ठीक है। अगला है उन्नति, तो उन्नति का क्या होगा? उन्नत, ठीक है, उन्नति का विशेषण उन्नत, ठीक है। उन्मुक्ति, उन्मुक्ति का विशेषण उन्मुक्त होगा, ठीक है। यहाँ पर छोटी की मात्रा लगी है, यहाँ पर छोटी की मात्रा नहीं है। उन्मुक्ति का विशेषण उन्मुक्त। और उदीची, उदीची का होगा औदीच्य, ठीक है, उदीची का विशेषण औदीच्य। अगला है उद्योग, ठीक है, उद्योग का होगा औद्योगिक, ठीक है, उद्योग का औद्योगिक विशेषण होगा। ऊर्मि का उर्मिल होगा, ठीक है, उर्मि का विशेषण उर्मिल। ऊंचाई का ऊंचा विशेषण होगा, ठीक है, ऊंचाई का ऊंचा विशेषण। अगला है ऊपर, ऊपर का विशेषण होगा ऊपरी, ठीक है, ऊपर का विशेषण ऊपरी। ऋतु का विशेषण हो जाएगा आव आर्तव, ठीक है, ऋतु का विशेषण आर्तव। ऋषि का आर्ष होता है विशेषण, ठीक है, ऋषि का विशेषण क्या होगा तो आप बताएंगे आर्ष। अगला है विशेषण एकांत, एकांत का विशेषण होगा एकांतिक, ठीक है, एकांत का विशेषण एकांतिक। अगला है एकीकरण का विशेषण एकीकृत, ठीक है, एकीकरण का विशेषण क्या होगा तो आप बताएंगे एकीकृत। एक का विशेषण होगा ऐकिक, ठीक है, एक का विशेषण ऐकिक। अगला है एशिया, एशिया का विशेषण होगा एशियाई, ठीक है, जैसे भारत का भारतीय होता है, ठीक है, एशियाई जो है विशेषण है किसका तो आप बताएंगे विशेष्य का विशेषण है। एषण का होगा विशेषण इष्ट, एषण का विशेषण इष्ट। एहसान का विशेषण होगा एहसानमंद, ठीक है, एहसान का विशेषण क्या होगा तो आप बताएंगे एहसानमंद। अगला है ऐस, तो ऐस का विशेषण होगा अयास, ठीक है, जो अयास व्यक्ति होता है उसे कहते हैं वो विशेषण है, यानी अयास यहाँ पर शब्द जो है विशेषण है और ऐस शब्द जो है ये विशेष है, ठीक है। ओज, ओज का विशेषण होगा ओजस्वी, ठीक है, ओज का विशेषण क्या होगा? ओजस्वी। ओष्ठ का विशेषण होगा ओष्ठ्य, ठीक है, ओष्ठ का विशेषण ओष्ठ्य। अगला है ओहदा, ओहदा का विशेषण होगा ओहदेदार, ठीक है, ओहदा का विशेषण क्या होगा? ओहदेदार बताएंगे। ओछापन का विशेषण होगा ओछा, ठीक है, ओछापन, तो ये हो गया विशेष और ओछा हो गया विशेषण। औचित्य, औचित्य का विशेषण क्या होगा? उचित, ठीक है, औचित्य का विशेषण उचित। अगला है औरत, औरत का होगा औरताना, ठीक है, औरत का विशेषण क्या होगा? औरताना। अगला है अंकुर का विशेषण क्या होगा? अंकुरित। देखिए अंकुर का विशेषण अंकुरित। अनंत का विशेषण अंतिम। अगला है अंतर, अंतर का विशेषण होगा आंतरिक, ठीक है, अंतर का विशेषण आंतरिक। अंचल का विशेषण हो जाएगा आंचलिक, ठीक है, अंचल का विशेषण आंचलिक। कथा का विशेषण क्या होगा? कथित, ठीक है, कथा का विशेषण कथित। अगला है कत्था, ठीक है, कत्था का विशेषण होगा कत्थई। कल्पना का विशेषण काल्पनिक होगा। क्रम का विशेषण क्रमिक होगा। अगला विशेषण है कपूर, कपूर का विशेषण होगा कपूरी, ठीक है, तो कपूर का विशेषण क्या होगा? तो आप बताएंगे कपूरी। ओके, अगले यहाँ पर आ चुके हैं शब्द, तो देख सकते हैं बहुत ही अच्छे प्रश्न लिए गए हैं और हर पार्ट में आप लोगों को 100 प्रश्न देखने को मिलेंगे, 100 प्रश्न, ठीक है। तो इसलिए वीडियो को जो है कंप्लीट देखा करें, सारे के सारे प्रश्न यानी शब्द जो हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। देखिए कमाई का विशेषण क्या होगा? कमाऊ, ठीक है, कमाई का विशेषण कमाऊ। कसरत का विशेषण होगा कसरती, ठीक है, कसरत का विशेषण कसरती होगा। अगला है कथन, तो कथन का विशेषण होगा कथित, ठीक है, कथन का विशेषण तो आप बताएंगे कथित। कपट, कपट का विशेषण होगा कपटी, ठीक है, तो कपटी यहाँ पर ये विशेषण शब्द है, कपट एक विशेष शब्द है। कल्पना, तो कल्पना का विशेषण क्या होगा? काल्पनिक, ठीक है, तो कल्पना का विशेषण तो आप बताएंगे काल्पनिक। अगला विशेषण दिया गया कागज, कागज का विशेषण होगा कागजी, ठीक है, तो कागज का विशेषण क्या होगा? तो बताएंगे आप कागजी। काया का विशेषण होगा कायिक, ठीक है, काया का विशेषण कायिक। कांटा का विशेषण क्या होगा? कटीला, ठीक है, तो कांटा का विशेषण कटीला होगा। अगला है कंकड़, कंकड़ का विशेषण क्या होगा? तो आप बताएंगे कंकड़ीला, ठीक है, जैसे कंकड़ीला खेत, कंकड़ीला रोड कह सकते हैं, रास्ता कह सकते हैं। तो कंकड़ का हो जाएगा कंकड़ीला। कुटुंब, कुटुंब का हो जाएगा कौटुंबिक विशेषण। तो कुटुंब का विशेषण क्या होगा? कौटुंबिक, ठीक है, कौटुंबिक हो जाएगा। कलम का विशेषण हो जाएगा कलमी। तो कलम का विशेषण आप बताएंगे कलमी। अगला है कंठ, तो कंठ का विशेषण हो जाएगा कंठे, ठीक है, तो कंठ का विशेषण कंठे। करुणा का विशेषण क्या होगा? कारुणिक, ठीक है, कारुणिक, ठीक है, करुणा का विशेषण कारुणिक। कर्ज का विशेषण क्या हो जाएगा? तो आप बताएंगे कर्जदार, ठीक है, तो कर्ज का विशेषण कर्जदार। अगला है कंप, तो कंप का विशेषण हो जाएगा कंपित, ठीक है, तो कंप का विशेषण कंपित। कलंक, तो कलंक का विशेषण क्या होगा? तो आप बताएंगे कलंकित, ठीक है, तो कलंक का विशेषण कलंकित। कलयुग, कलयुग का विशेषण होगा कलयुगी, ठीक है। क्लेश, तो क्लेश का होगा विशेषण क्लिष्ट, ठीक है, क्लेश का विशेषण क्लिष्ट। काम का विशेषण होगा कामी, काम का विशेषण क्या होगा? तो आप बताएंगे कामी। अगला है विशेषण काम, तो कामी हो गया। कर्म का विशेषण कर्मठ, ठीक है। कोप का विशेषण होगा कुपित, ठीक है। अगला है विशेषण कठिनता, तो कठिनता का विशेषण होगा कठिन, ठीक है, कठिनता का विशेषण कठिन। कड़वापन का विशेषण हो जाएगा कड़वा, ठीक है, तो कड़वा एक विशेषण है और कड़वापन जो है ये विशेष्य है। अगला है कत्ल, तो कत्ल का विशेषण हो जाएगा कातिल, ठीक है, तो कत्ल का कातिल। कंगूरा, तो कंगूरा का हो जाएगा कंगूरेदार, ठीक है, तो कंगूरा का विशेषण क्या होगा? तो आप बताएंगे कंगूरेदार। अगला विशेषण है कलुष, तो कलुष का विशेषण क्या होगा? तो आप याद रखेंगे कलुषित, तो कलुष का विशेषण क्या है? कलुषित, ओके। कुंडल, तो कुंडल का विशेषण हो जाएगा कुंडली, ठीक है, कुंडल का विशेषण क्या होगा? तो आप बताएंगे कुंडली। केसर का विशेषण क्या होगा? केसरिया, ठीक है, तो केसर का विशेषण आप बताएंगे केसरिया। अगला है कौटिल्य, कौटिल्य का विशेषण हो जाएगा कुटिल, ठीक है, कौटिल्य का विशेषण क्या होगा? कुटिल होगा, ओके। अगला है कौम, कौम का विशेषण होगा कौमी, ठीक है, कौम, कौम का विशेषण कौमी। कौवल्य, ठीक है, कौवल्य का विशेषण हो जाएगा केवल, ठीक है, कौवल्य का विशेषण केवल। अगला है किताब, किताब का विशेषण हो जाएगा किताबी, ठीक है, किताब का विशेषण क्या? किताबी। किस्मत का विशेषण किस्मतवार, ठीक है, किस्मत का विशेषण किस्मतवार। और कुत्सा का विशेषण क्या होगा? कुत्सित, ठीक है, कुत्सा का विशेषण कुत्सित। अगला है कुकर्म, कुकर्म का विशेषण हो जाएगा कुकर्मी, ठीक है, कुकर्म का विशेषण कुकर्मी। कृपा का विशेषण हो जाएगा कृपालु, ठीक है, तो कृपा का विशेषण बताएंगे आप कृपालु।
अगले शब्द यहाँ पर दिए गए हैं, देख सकते हैं, बहुत ही प्यारे प्यारे प्रश्न हैं और बहुत ही कम समय के अंदर आप इन्हें पढ़ पाएंगे, इसलिए हम इसे फास्ट पढ़ रहे हैं। खर्च, खर्च का विशेषण हो जाएगा खर्चीला, ठीक है, खर्च का विशेषण खर्चीला। खतरा का विशेषण खतरनाक होगा, ठीक है, खतरा का विशेषण खतरनाक। और यहाँ पर है खपड़ा, खपड़ा, खपड़ा का होगा विशेषण खपड़ैल, ठीक है, तो खपड़ा का विशेषण खपड़ैल। खान का हो जाएगा खनिज, तो खान का विशेषण क्या होगा, तो आप बताएंगे खनिज। अगला है यहाँ पर खंड, खंड का विशेषण हो जाएगा खंडित, ठीक है, खंड का विशेषण क्या होगा, खंडित। खार का विशेषण हो जाएगा खारा, ठीक है, खार का विशेषण क्या होगा, तो आप बताएंगे खारा। गरीबी का विशेषण क्या हो जाएगा, गरीब, ठीक है, गरीबी का विशेषण गरीब, ओके। अगला हो जाएगा गायन, गायन का विशेषण क्या हो जाएगा, गेय, गायन का विशेषण गेय। ग्रास का विशेषण ग्रस्त हो जाएगा, ठीक है। गर्भ का विशेषण गर्वीला हो जाएगा। अगला विशेषण है गोबर, गोबर का हो जाएगा गोबरैला, ठीक है, गोबर का विशेषण गोबरैला। गंगा का विशेषण हो जाएगा गांगेय, ठीक है। और ग्रस्त, तो गृहस्थ का विशेषण हो जाएगा गार्हस्थ, ठीक है। तो इस शब्द को ध्यान से देखिएगा, यह है गृहस्थ का विशेषण गार्हस्थ। अगला है गेरू का विशेषण गेरुआ हो जाएगा, ठीक है, गेरू का विशेषण गेरुआ। अगला है गंभीरता, तो गंभीरता का विशेषण क्या होगा, गंभीर, ठीक है, गंभीरता का विशेषण गंभीर। गंधक, गंधक का विशेषण हो जाएगा गंधकी, ठीक है। अगला है गंधर्व, गंधर्व का हो जाएगा गांधर्व विशेषण, ठीक है। अगला है गफलत, गफलत का हो जाएगा विशेषण गाफिल, ठीक है, गफलत का गाफिल विशेषण होगा। अगला है गम, गम का हो जाएगा गमगीन विशेषण, गम का विशेषण क्या होगा, गमगीन। गति का विशेषण हो जाएगा गत, ठीक है, गति का विशेषण गत। गमन का विशेषण क्या होगा, गंतव्य, ठीक है, गमन का विशेषण गंतव्य। गंदगी का विशेषण हो जाएगा गंदा, ठीक है, गंदगी का विशेषण गंदा। गंध का विशेषण हो जाएगा गंधी, ठीक है। गवेषण का विशेषण हो जाएगा गवेषणीय, ठीक है, गवेषण का विशेषण क्या हो जाएगा, गवेषणीय। अगला है गस्त, तो गस्त का विशेषण हो जाएगा गस्ती, ठीक है। गांठ का विशेषण हो जाएगा गांठदार, ठीक है, तो गांठ का विशेषण क्या होगा, तो आप बताएंगे गांठदार। गुंडई का विशेषण हो जाएगा गुंडा, तो गुंडा जो है ये एक विशेषण शब्द है, गुंडई जो है ये विशेष शब्द है। गुस्सा गुस्सैल, ठीक है, तो गुस्सैल एक विशेषण शब्द है, गुस्सा का क्या होगा विशेषण बताएंगे आप गुस्सैल। अगला है गढ़ना, तो गढ़ना का हो जाएगा गण्य, ठीक है। गाना, गाना का हो जाएगा विशेषण गवैया, ठीक है, गवैया एक विशेषण है, गाना।
विशेष्य है। अगला है गमन, तो गमन का विशेष हो जाएगा विशेषण गम्य, और गमन है एक विशेष। गलती, गलती का हो जाएगा विशेषण गलत। अगला है ग्राम, ग्राम का विशेषण हो जाएगा ग्रामीण या ग्राम्य, ठीक है, ग्रामीण लिखा हो या ग्राम्य लिखा हो तो ये दोनों शब्द जो हैं विशेषण हैं, और ग्राम्य जो है ये के विशेषण है, सॉरी विशेष्य है। गुण का हो जाएगा गुणी, ठीक है, गुण का विशेषण क्या होगा, गुणी हो जाएगा, ठीक है। अगला है गुलाब, गुलाब का विशेषण हो जाएगा गुलाबी, ठीक है, गुलाब का विशेषण क्या होगा, गुलाबी। यहाँ पर घनिष्ठता, तो घनिष्ठता का विशेषण हो जाएगा घनिष्ठ, ठीक है, घनिष्ठता का विशेषण घनिष्ठ हो जाएगा। तो इस तरीके से टॉप हंड्रेड हमने पार्ट टू में शेयर कर दिया, ठीक है। तो आप लोगों को हमारे, उम्मीद करते हैं आप लोगों को हमारे ये शब्दों का कलेक्शन जो है बहुत ही अच्छा लगा होगा, और फास्ट यानी बहुत ही सुपर फास्ट हमने इनको पढ़ा है, बहुत ही कम समय के अंदर सारे के सारे प्रश्न जो हैं, शब्द जो है हमने तैयार कर लिए। तो यानी अगर तैयार ना हुए हैं तो एक से दो बार आप रिवाइज़ करके और थोड़ा सा स्पीड बढ़ा के आप इन्हें पढ़ सकते हैं बहुत ही कम समय के अंदर। उम्मीद करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।